रहा कोरोना का ग्राफ तो 24 घंटे में 50,407 नए केस सामने आए हैं। फिलहाल पहले के मुकाबले संक्रमण दर में बहुत ज्यादा हद तक गिरावट दर्ज की गई है। 804 लोगों की कोरोना से अब तक मौत हुई है। 1,36,962 मरीज रिकवर हुए हैं और अब तक 5,07,981 लोगों की मौत हुई है कोरोना की वजह से। तो देश में 6,10,433 एक्टिव केसेस बने हुए हैं कोरोना संक्रमण के। तो बता दें आपको, ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। देश में कोरोना के आंकड़ों में काफी गिरावट जो है वो दर्ज की गई है। 804 लोगों की कोरोना से अब तक मौत हुई है। 1,36,962 मरीज रिकवर हुए हैं। 1,36,962 मरीज, क्योंकि रिकवरी रेट बहुत हद तक सुधार हुआ है। देश में 6,10,433 एक्टिव केसेस अभी भी बने हुए हैं। लेकिन पिछले 24 घंटों पर अगर नजर डालें तो नए केस 50,407 नए केस पूरे देश भर में। 804 लोगों की कोरोना से मौत हुई है। डेथ रेट में पहले के मुकाबले बहुत कमी आई है। रिकवरी 1,36,000 के पार है। जबकि आपको बता दें कि अगर एक्टिव केसों की बात की जाए तो 6,10,433 एक्टिव केस पूरे देश भर में बने हुए हैं। स्पर्श शर्मा संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। स्पर्श, कोरोना संक्रमण दर में आई गिरावट इस ओर इशारा कर रही है कि अब फिलहाल जो जनजीवन है, जो स्थिति है, वो सामान्य की ओर लौट रही है।
के मामलों में लगातार जो गिरावट है वो देखने को मिलती हुई नजर आ रही है।
जी।
50,407 मामले पिछले 24 घंटे में आए हैं और 1,36,000 के आसपास जो रिकवर है मरीज वो होते हुए नजर आए। हालांकि जो मौत का आंकड़ा है वो अभी भी जो है ज्यादा ही देखने को मिलता हुआ नजर आ रहा है। 804 मौतें पिछले 24 घंटे में देखने को मिली हैं और Vaccination 172 करोड़ के ऊपर अब जो है देशवासियों नॉर्मेल्सी की तरफ जो है जाती हुई नजर आ रही है। चाहे स्कूल खुलने की बात हो, सरकारी दफ्तर खुलने की बात हो, और अब जो नेक्स्ट वीक शुरू होगा या जो 8वीं से छोटे बच्चों के स्कूल वो भी शुरू होते हुए नजर आएंगे।
जी
यानी सभी चीजें जो है नॉर्मल लाइफ होती है उसकी तरफ जो है जैसे जैसे मामले कम होते हुए नजर आ रहे हैं वैसे रही हैं।
बिल्कुल स्पर्श, और इसका एक बहुत बड़ा कारण ये भी रहा है कि लोगों में न सिर्फ कोरोना संक्रमण को लेकर जागरूकता बढ़ी है, बल्कि इससे कैसे बचना है और Vaccination को लेकर भी जागरूकता बढ़ी है।
देखिए बिल्कुल Vaccination चूंकि भारत में तेज गति से होता हुआ नजर आ रहा है, 174 करोड़ जो लोग हैं उनको वैक्सीन हो चुका है और इसी का असर है कि हमने देखा कि तीसरी लहर जो भारत में पिछले दिनों लगातार आई थी उसमें जो हॉस्पिटलाइजेशन थी वो दूसरी लहर के मुकाबले बेहद ही ज्यादा कम देखने को मिलती नजर आ रही थी। ऐसे में रेट का ज्यादा होती तो निश्चित तौर पर अभी पाबंदियां जो है कम देखने को मिलती, लेकिन उन्हें कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन करना भी कई इलाके ऐसे थे जहां पर कोविड अप्रोप्रिएट का पालन नहीं होता था। उन लोगों को अभी भी समझना होगा कि अगर कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन करेंगे तो ही होते हुए नजर आएंगे और तो ही जो उनका लाइफ है वो आज जो है नॉर्मलसी की तरफ आएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया स्पर्श शर्मा इस तमाम जानकारी के लिए। तो फिलहाल 24 घंटे में 50,000 के पार नए केस, लेकिन फिलहाल संक्रमण दर में आई जो गिरावट है वो इस ओर इशारा कर रही है कि अब लोग जागरूक हो रहे हैं Vaccination, क्योंकि भारत की आधी से ज्यादा जो आबादी है वो पूरी तरीके से वैक्सीनेटेड हो चुकी है। तो जाहिर तौर पर संक्रमण का खतरा जितना पहले के मुकाबले बहुत हद तक कम हुआ है और जो लोग संक्रमित हो भी रहे हैं वो भी बहुत जल्दी रिकवर हो रहे हैं, जो कि अच्छे संकेत हैं। एक।